Hi everyone, this is Pawan Sharma. Market को एनालाइज करेंगे मंडे के सेशन के लिए। शुरुआत करते हैं Nifty के साथ में। फ्राइडे के सेशन की अगर बात करें, फ्राइडे के सेशन में ऑलमोस्ट Nifty ने फ्लैट क्लोजिंग दिया है। हालांकि हल्का सा स्लाइटली नेगेटिव रहा। पहले 45 मिनट में तो ऐसा लग रहा था कि भागा जा रहा है Nifty. पहले जो भी 15-20 मिनट में Nifty ने एक लो बनाया 160-70 पॉइंट का, एक तुरंत नीचे गिरा। उसके बाद 200-250 पॉइंट का रिकवरी भी आ गया और उसके बाद में तो पूरा दिन मार्केट डेड हो गया। और थोड़ी देर में हमें पता चल गया था कि आज का मार्केट कुछ खास मूवमेंट नहीं करेगा, वॉलेटाइल रहेगा। हमें कैसे पता चला था? सीपीआर के बेसिस पे। सीपीआर एक इंडिकेटर होता है जो आपको ट्रेडिंग व्यू में मिल जाएगा। सीपीआर से आप क्या कर सकते हैं, आप ये पता लगा सकते हैं कि सीपीआर के बेसिस पे आज का मार्केट ट्रेंडिंग रहने वाला है या रेंज बाउंड रहने वाला है। अगर ट्रेंडिंग रहेगा तो डेफिनेटली हमारे पास ट्रेड बनेगा, और अगर रेंज बाउंड रहेगा जैसे लास्ट हमारा सेशन था, तो अवॉइड करें इंडेक्स में ट्रेड करना या पर्टिकुलर जो भी स्टॉक को आप फॉलो कर रहे थे, ये सबके लिए अलग अलग रहेगा। तो जो भी आप स्टॉक फॉलो कर रहे हैं, अगर उसमें आपको लगता है कि आज सीपीआर इंडिकेट कर रहा है कि आज मार्केट या वो पर्टिकुलर स्टॉक रेंज बाउंड रहेगा, अवॉइड करें। उसको लेकर ऑलरेडी एक वीडियो हम रिकॉर्ड कर चुके हैं, तो अगर आप हमारे चैनल पर जाएंगे तो चैनल के जो हमारे वो कम्युनिटी है उसके बाद में एक छोटा सा आपको सर्च का आइकन नजर आएगा, उस पर सीपीआर सर्च कीजिएगा तो आपको हमारा वीडियो मिल जाएगा। उसमें हमने डिटेल में समझाया कि मार्केट में कैसे फाइंड कर सकते हैं कि आज का मार्केट ट्रेंडिंग रहेगा या आज का मार्केट रेंज बाउंड रहेगा। ऐसा नहीं है कि 100% एक्यूरेट है, कभी-कभी ये कहता है कि मार्केट रेंज बाउंड रहेगा, लेकिन हमारे पास बाइंग अपॉर्चुनिटी भी आ जाती है या सेलिंग अपॉर्चुनिटी भी आ जाती है, तो वो कैसे आइडेंटिफाई करेंगे वो भी हमने वहाँ डिस्कस किया, तो उसको जरूर देखिएगा। और लास्ट में लगभग अगर हम देखें तो एक महीने से हम लगातार सीपीआर को आपको रिमाइंड भी करा रहे हैं कि रेंज बाउंड मार्केट के लिए सीपीआर जरूर चेक कीजिएगा। तो वहाँ पर हमें पता चला कि आज Nifty banknifty में कोई मूवमेंट नहीं होने वाली, और सेम इंडिकेशन हमें फाइनेंशियल Nifty में भी दिया। तो जब ट्रेड बनता नहीं तो जबरदस्ती क्यों ट्रेड लिया जाए। हाँ, वहाँ पर आपका एक रेंज बाउंड डेफिनेटली ट्रेड बन सकता था, आप रेंज देख लीजिएगा। जैसे हमने यही चीज़ हमने टेलीग्राम पर डिस्कस किया था। टेलीग्राम का अगर फ्रेंड्स आप पार्ट नहीं है तो हमारे Telegram Channel का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर आपको लाइव अपडेट हम मार्केट का प्रोवाइड करते हैं, लाइव सपोर्ट आपको मिल जाएगा कि मार्केट जैसे हमने बताया कि आज ट्रेडेबल नहीं है और अवॉइड करें आज इंडेक्स के अंदर ट्रेड करना। बाद में हमें एक ट्रेड मिला था ग्रासिम का, वही एक ट्रेड हमने फिर बाद में एग्जीक्यूट किया। तो कई बार हमारे इंडेक्स हमें ट्रेड नहीं प्रोवाइड करते, हमारे स्टॉक प्रोवाइड कर देते हैं। तो इस तरह की मूवमेंट को पहचाने, अदरवाइज अननेसेसरी ट्रेड लेने से कोई फायदा नहीं। बेकार में अगर इसमें आपने एंटर किया होता तो डेफिनेटली हमारा स्टॉप लॉस हिट होता। और अगर पहले ट्रेड चल रहा है तो ठीक है, लेकिन अगर पहले ट्रेड नहीं चल रहा तो फ्रेश ट्रेड यहाँ नहीं बन रहा था। हमारे पास ऑलरेडी पहले ट्रेड चल रहा था एक पुट का, तो उसी को हमने कंटिन्यू किया। लेकिन अगर हमें फ्राइडे को ही नया ट्रेड लेना होता तो डेफिनेटली हमने ट्रेड नहीं लिया होता, ग्रासिम वाला ट्रेड हमारा चल रहा है। तो इस तरह की मूवमेंट के लिए हमेशा अपने आप को प्रिपेयर रखिए, एजुकेट कीजिए। बहुत सारे टेक्निकल इंडिकेटर्स आते हैं, बहुत सारे यूज़ नहीं करने हैं, लेकिन नॉलेज आपके पास में होना चाहिए कि ये वाला इंडिकेटर हमारा ये काम करेगा, ये वाला इंडिकेटर हमारा ये काम करेगा। तो फाइनली क्या हुआ, जब ये इसने पूरी मूवमेंट किया तो इसने लास्ट में आकर जैसे उससे पहले दिन एक रेंज बनाई थी, उसने फिर से एक रेंज बनाई। तो हमने क्या किया, लोअर रेंज को हमने एक हॉरिजॉन्टल लाइन से मार्क कर दिया और अपर रेंज तो हमारे पास ही ऑलरेडी है ही। तो अब क्या लग रहा है, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि मार्केट या मैं कहूँगा Nifty अपने आप को 24,000 के आसपास होल्ड करने की कोशिश कर रही है, और अगर ये कोशिश सक्सेसफुल हो जाती है तो हमें एक bounce back मिलेगा, और अगर ये सक्सेसफुल नहीं होती है तो इस बार जो हमारा टारगेट रहेगा वो रहेगा 23,500 का। ये आराम से आपको देखने को मिलेगा। और जब भी फॉल आएगा, फॉल हमेशा शार्प रहेगा। राइज में शायद हमें इतनी ज़्यादा बड़ी मूवमेंट ना देखने को मिले, थोड़ा थोड़ा करके अटक अटक के मार्केट जाएगी। अभी भी मार्केट सेल ऑन राइज के लिए रेडी है। हो सकता है थोड़ा सा आपको राइज देखने के बाद में फिर से आपको प्रॉफिट बुकिंग नजर आए, because nobody is willing to go for fresh investment. जैसी राइज होती है, जो अटके हुए ट्रेड्स होते हैं उसमें से निकलना शुरू कर देते हैं। तो उस बात का ध्यान रखिएगा कि राइजिंग साइड में स्लो हो सकता है, फॉलिंग साइड में आपका फास्ट रहेगा। और अगर मंडे के सेशन के लिए अगर डायरेक्टली बात किया जाए तो ये आपको दिखता है, देखिए यहाँ पर ये हमारे पास में ये वाला लेवल है, ये हमारे पास में आ रहा है रुकिएगा वन एट्टी का, ट्वेंटी फोर वन एटी, और ये जो लेवल आप देख रहे हैं ये आ रहा है ट्वेंटी फोर वन हंड्रेड का। अगर हम उसकी गिफ्ट Nifty की बात करें तो गिफ्ट Nifty भी कोई खास हमारे पास में, अगर इसको मैं चेक कर भी लेता हूँ गिफ्ट Nifty आपके साथ में, तो देखिए गिफ्ट Nifty कोई खास पॉजिटिव नहीं था। गिफ्ट Nifty की अगर बेसिस पे जाते हैं तो गिफ्ट Nifty में हमें सेवेंटी एटी पॉइंट का फॉल देखने को मिला है। तो most probably looking at GIFT Nifty हम ये कह सकते हैं कि हमें भी थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग मिल सकती है। तो वो कहाँ तक जाएगी वो भी देख लेते हैं। वो हमारे पास में आएगा यहाँ तक, ये वाला जो लेवल देख रहे हैं आप यहाँ पर, या फिर हो सकता है इसी के आसपास। तो हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो दो पॉसिबिलिटी रखते हैं। पहली पॉसिबिलिटी ये है कि ये वाला जो लेवल है इसी के आसपास ओपन करें, नीचे गिरे तो हमारे पास फॉल आएगा, और अगर उस वहाँ नहीं रुक पाया तो उसके नीचे तो हमारे पास 24050 का लेवल है। याद होगा यही लेवल हमने एक दो हफ्ते पहले भी डिस्कस किया था, लास्ट वीक भी डिस्कस किया था। तो ये अगर ब्रेक करता है, इसको होल्ड करके हमेशा याद रखें कोई भी लेवल हुआ, अभी ये रेसिस्टेंस है ना, रेसिस्टेंस को ब्रेक होने दीजिएगा, थोड़ा सा वहाँ पुल बैक बनने दीजिएगा। पुल बैक का ये फायदा होता है कि जिसको भी प्रॉफिट बुकिंग करनी थी वो कर ली है, अब मार्केट वहीं से bounce back करेगा तो एक अच्छा सा आपका बाय बनेगा। तो यहीं पर अगर आपका पुल बैक बन जाएगा तो आपका कॉल बाय अपॉर्चुनिटी बनेगी। राइजिंग साइड में 300 और 350 के आपके टारगेट बनेंगे। मैं यहाँ पर प्रेफर करता हूँ हेजिंग। हेजिंग के लिए क्या करते हैं हम, 300 पॉइंट आउट ऑफ मनी जाकर कॉल सेल करेंगे। इससे क्या फायदा होता है, इससे ये फायदा होता है कि मार्केट अचानक अगर आपके अगेंस्ट में जाती है तो आपको कभी भी बड़ा लॉस नहीं नजर आएगा। क्योंकि कई बार क्या होता है, मान लीजिए आपने चार लॉट ले लिए और अचानक मार्केट भाग गई, जैसे ये वाली जो मूवमेंट थी जो लास्ट हमारा फ्राइडे का फर्स्ट हाफ एन आवर का 45 मिनट का मूवमेंट था। ये इतना शार्प होता है कि आप कितना भी बड़ा स्टॉप लॉस रखिएगा आपका हिट हो जाएगा। अब आपने अगर पुट बाय किया होता और अचानक इसने देखिए यहाँ तक ढाई सौ से ऊपर का हाई बना दिया तो कहाँ रुकेंगे यार। लेकिन अगर वहीं पर आपने हेज करके चलेंगे ना तो आपको ज़्यादा लॉस नजर नहीं आएगा। धीरे धीरे अगर वो आपकी, आपकी फेवर में जाता है तो अच्छा प्रॉफिट नजर आएगा। तो इसको प्रेफर कीजिएगा, ये मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। I understand थोड़ा सा कैपिटल रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो जाती है, बट ट्रेडिंग यही आपको अलाउ करती है। स्टॉप लॉस यूज़ करते हैं तो 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस आपका बनेगा। तो ये फ्यूचर के बेस पे होगा, जहां भी आप अपना 24, मान लीजिएगा आपने 200 का कॉल बाय किया, उस टाइम फ्यूचर चल रहा था, तो 150 का आपका स्टॉप लॉस बनेगा, तो उसका ध्यान रखिएगा। बाकी इसको मैं कम प्रेफर करता हूँ। और फर्स्ट कंडीशन बनती है कि हमारा मार्केट इसी के आसपास ओपन करे, एक बार हल्का सा ऊपर जाए या नीचे गिरे, तो यहाँ पर हमारा पहला टारगेट रहेगा twenty nine, sorry not twenty nine, twenty three nine fifty and nine hundred का। यहाँ पर भी आप 300 पॉइंट नीचे आकर अपना पुट सेल कीजिएगा। दूसरा ऑप्शन क्या होता है कि इसके बीच में कहीं ओपन होता है, इसके बीच में ओपन करके ऊपर ना जाके नीचे गिरना शुरू करेगा, तो यहाँ पर आप अपना आप, पुट सेल कर सकते हैं, सॉरी पुट बाय कर सकते हैं। Twenty three nine fifty and nine hundred का फर्स्ट और सेकंड टारगेट रहेगा, और इसी के आसपास होगा तो ये वाला वैलिड रहेगा। और इसके लिए भी ट्वेंटी थ्री हंड्रेड पॉइंट्स का आप अपना पुट सेल कर सकते हैं। तो ये आउटलुक रहेगा Nifty के लिए। यहाँ पर जो भी हमने लेवल डिस्कस किए, बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, आपको समझाने के लिए है, बताने के लिए कि मार्केट कैसे मूव करते हैं। कोई भी ट्रेड अगर आप लेते हैं अपने फाइनेंशियल एडवाइजर जरूर सलाह की। हमारा अगला इंडेक्स रहेगा बैंक Nifty. बैंक Nifty ने जो 30 मिनट टाइम फ्रेम पर जो पैटर्न फॉर्म किया है उसके ऊपर फोकस कीजिएगा। बैंक Nifty ने फिफ्थ को एक बड़ा सा राइज दिखाया, उसके बाद में उस पूरा दिन सिक्स्थ वाले दिन पूरा दिन उसी जोन में ट्रेड किया और फिर अचानक गिरा। गिरने के बाद थोड़ा सा पुल बैक लिया, उस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश की, फेल हो गया, फिर से नीचे हुआ, फिर ऊपर गया और यहाँ पर आया। इस तरह के जो पैटर्न को बोला जाता है फॉलिंग वैली, एक होता है राइजिंग वैली, एक फॉलिंग वैली। और यहाँ पर जो इसने बनाया है ये कंटिन्यूएशन पैटर्न बनाया है। तो कहीं ना कहीं लग रहा है कि ये जो लेवल है हमारे पास में ये ब्रेक हो गया तो फर्दर फॉल करेगा। और ये लेवल को अगर आप इधर भी फोकस करेंगे और इधर भी फोकस करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे पास यही लेवल थोड़ा सा सेलिंग अपॉर्चुनिटी लेकर आ रहा है। तो ये लेवल निकल कर आ रहा है फिफ्टी वन फोर एट्टी का, फिफ्टी वन फोर एट्टी। और अगर वापस से bounce back करेगा तो I think ये फिफ्टी वन सिक्स फिफ्टी का लेवल रहेगा। ये ब्रेक करता है तो डेफिनेटली जो अचानक नीचे गिरेगा तो हमारे पास ये 300 और इसके नीचे हमारे पास ज़्यादा तो 150, आपको पता ही है फिफ्टी वन वन हंड्रेड के आसपास में काफ़ी अच्छा सपोर्ट अवेलेबल है, ये वहीं पे आकर रुक जाएगा। और यहाँ पर आपका फिफ्टी वन थ्री हंड्रेड पहला टारगेट और ये वन फिफ्टी वन हंड्रेड का सेकंड टारगेट रहेगा। और बैंक Nifty में we can use 400 points of hedging. वापस से अगर bounce back करता है तो ये लेवल आपको मिलेगा, ये लेवल ब्रेक करने के बाद में होल्ड करता है तो हमारे पास में 850 का और 52,000 का आपका फर्स्ट और सेकंड टारगेट रहेगा। और हेज के लिए आप 400 point out of call sell करेंगे इन बैंक Nifty. हमारा अगला इंडेक्स रहेगा mid cap Nifty. Mid cap Nifty में आपको लास्ट एनालिसिस जरूर याद होगा, ये हमने एक ट्रायंगल बनाया था और ट्रायंगल पे हमने कहा था कि ट्रायंगल एक न्यूट्रल पैटर्न होता है, अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा तो ये बाय अपॉर्चुनिटी लेके आएगा और नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो सेल मिलेगा। तो इसने नीचे की तरफ ब्रेक किया, नीचे की तरफ ब्रेक करने के बाद में वापस उसी जोन पे आके हिट किया है और ये भी काइंड ऑफ कंटिन्यूएशन पैटर्न है। तो राइजिंग वैली का फर्स्ट वो है, स्लोप है और ये अगर ऐसे जाके बन गया तो ये फर्दर कंटिन्यूएशन बनेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल हमारे पास में है और ये निकल के आ रहा है हमारे पास में 12480 का और राइजिंग साइड में हमारे पास यहाँ बनेगा, this is coming around this level, so ये बनेगा 12550 का। ये ब्रेक होता है तो हमारे पास 380 और 350 के टारगेट के लिए आप इसको पुट बाय कर सकते हैं। हेज के लिए आ, मैं चाहूँगा कि आप कल वाला जो मंडे का सेशन रहेगा उस दिन का एक्सपायरी ना लेकर आप नेक्स्ट मंडे की एक्सपायरी यूज कीजिएगा। होल्ड करना भी तो पड़ सकता है, होल्ड करने में सबसे बेस्ट रहता है नेक्स्ट एक्सपायरी। और प्रॉफिट मैं आपको बता दूं, थोड़ा बहुत पैसा ज़्यादा लगता है लेकिन प्रॉफिट आपको बराबर मिलता है। यहाँ पर आप क्या कीजिएगा, आप नेक्स्ट लेंगे ना तो आप 300 पॉइंट का अपना नेक्स्ट मंडे का एक्सपायरी पुट सेल कर सकते हैं। पुट बाय भी आप नेक्स्ट एक्सपायरी का करेंगे। सेम गोज here also, ये ब्रेक करेगा तो 650 और 675 का फर्स्ट और सेकंड टारगेट रहेगा। ये वापस से इसी जोन के ऊपर आके अटकेगा, वापस भागेगा ना तो यही रेसिस्टेंस है, तो ये उसको नेक्स्ट रेसिस्टेंस वैल्यू मिलेगा। और बाइंग साइड के लिए भी आप 300 पॉइंट ऊपर जाकर कॉल सेल कीजिएगा मिड कैप Nifty. चलिए अब कुछ स्टॉक्स के चार्ट्स को भी स्टडी कर लेते हैं। पहला पिक रहेगा इंडियन होटल। लास्ट सेशन में हमने चंबल फर्टिलाइजर एक दो स्टॉक को और पिक किया था। हमने क्या पिक किया था कि हाई से उनमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है और आपने देखा चंबल फर्टिलाइजर 6% फॉल किया था और वहां तो हमने आपको पुट बाय के लिए भी रिकमेंड किया था। यहाँ पर देखिएगा सेम कंडीशन बन रही है। अगर हाई से अगर आप देखेंगे because of this result high बनाया, हाई से अगर लो की बात करेंगे जो प्रॉफिट बुकिंग की लगभग 2% के आसपास का है, तो इसी बेसिस पे हम यहाँ पर पिक कर रहे हैं। करंट क्लोजिंग है 733 का और ये हमारे पास में आ रहा है 729 से लेकर 28 का, राइट। और राइजिंग साइड में अगर बात करेंगे तो हल्का फुल्का आपको यहाँ मिलेगा। तो जो भी इसने हाई बनाया है लास्ट कैंडल ने, so this is coming around 735, 36, तो 36 कर लेते हैं, 736 से लेके 38। ये ब्रेक करेगा तो हमारे पास सीधा गिरेगा 720 के लिए और 713 के लिए, दोनों तरफ 5 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखेगा। राइज करता है तो हमारे पास ये ऊपर भागेगा, यहाँ से जाता है तो 742 और 750 के टारगेट के लिए राइज करेगा। वंस अगेन स्टॉप लॉस बनेगा 5 पॉइंट का। यहाँ पर भी आप अपना ऑप्शन बाय कर सकते हैं विद अ कंडीशन, अगर आप 730 का पुट बाय करते हैं तो 20 पॉइंट नीचे जाकर 720 का पुट सेल करेंगे। 740 का कॉल बाय करते हैं तो 760 का आप अपना कॉल सेल करेंगे, ये कंडीशन रहेगी। अदरवाइज इक्विटी में ट्रेड कीजिएगा। और ये रहेगा इंडियन होटल। हमारा नेक्स्ट पिक रहेगा ग्रैन्यूल्स इंडिया। ग्रैन्यूल्स इंडिया में अगर आप 30 मिनट टाइम फ्रेम को देखेंगे तो यहाँ पर हमने एक लाइन ड्रॉ किया है पास्ट के जितने भी लेवल्स थे जहां पर उन्होंने डिप किया था उनको कंसिडर करते हुए, तो हमने पाया कि 588, 89 के आसपास हमारे पास रेसिस्टेंस निकल के आ रहा है, तो यही लेवल हमारे लिए बाय अपॉर्चुनिटी बनेगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ लिख देते हैं 588।
और अगर फॉल करेगा तो हमारे पास 580 लेवल है। ये ब्रेक करेगा तो 93 और 98 600 के टारगेट के लिए राइज करेगा, चार रुपये का स्टॉप लॉस रखेगा। ये ब्रेक कर देता है हमारे पास में ये वाला लेवल, तो सीधा हमारे पास देखिए यहाँ तक जाता है, तो 575 और 570, it could be as good as this 65 also. तो ये ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखेगा दोनों तरफ, तो 60 भी टच कर सकता है, और इधर भी आप चार रुपये का स्टॉप लॉस लेकर अपना सेल इनिशिएट कर सकते हैं इन गारंटी। अगला पिक रहेगा पेट्रोनेट। पेट्रोनेट में देखिएगा स्टॉक लगातार इस पर्टिकुलर लेवल को हिट करके सपोर्ट बना रहा है। पहले स्टॉक नीचे गिरा, नीचे गिरने के बाद यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर भागा, फिर इधर से भागा, देखिए वहीं पर आ गया है। करंट क्लोजिंग हमारे पास 328 का है। हर बार ये क्या करता है, जो भी हाई बनाया है 330 का, इस लेवल के ब्रेक होने के बाद में ये ब्रेकआउट करने की तैयारी कर रहा है। ब्रेकआउट करता है तो 33 और 36 के टारगेट के लिए तीन रुपये का स्टॉप लॉस रखेगा। और अगर फॉल करता है हमारे पास में तो ये मुझे लगता है 326 के नीचे आपका बन रहेगा। देखिए 327 तो आप देख ही रहे हैं, 27 भी कर सकते हैं आप चाहें तो, बट 26 ठीक रहेगा। ये ब्रेक करेगा तो 323 और 20 के टारगेट के लिए विद स्टॉप लॉस 3 पॉइंट आप यहाँ पर अपना सेल इनिशिएट करते हैं इन पेट्रोनेट। तो गाइस ये रहेगी हमारी एनालिसिस कल के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Until then take care, have a nice day.